जितने भी ग्रह हैं, चाहे राहू हो, केतू हो, मंगल हो, शनी हो, बुद्ध हो, भोम हो, सूरी हो, ये सारे जो ग्रह हैं, ये शंकर भगवानों के शिवलिंग के पास में विराजमाने। कभी मुका मिल जाए, विवहाशादी में देरी हो रही हो, या कोई नया कारे चलू कर रहे हो, या कोई सर्विस के लिए नोकरी खली जा रहे हो, और वो कारे नहीं हो रहा हो, तो एक धतूरा, केवल एक धातूरा उस धातूरे को फोड कर उसकी अंदर का फल निकाल कर उस फल को शिबलीमि पर चड़ा कर एक लोटा जल शंकर भगवान को समर्पित करकर दिन होना चाहिए मंगलवालब कौनसा दिन होना चाहिए जम के बुलो ज़रा मंगला समर्पित करो उसके बाद में आप विवाह के लिए अगर समर्पित करें हैं तो विवाह में देरी नहीं होगी वेवसायो और वेपार के लिए या नोकरी के लिए समर्पित करें हैं तो उसमें देरी नहीं हो एक पत्र में आया है सुनिए सहस्त्र धारा अभिशेख भगवान शंकर का या राम जी का या कृष्ण भगवान का या देवी देवता का जो होता है शुमाह पुरान की कथा कहती है ये सहस्त्र धारा अभिशेख का जो महत्व है ये मता सती ने भगवान शंकर के लिए किया था एसने किया माता सक्साव कभी जीवन में आपको लग रहा हो कि मैंने दो-तीन वैपार करके देख लिए और गाटे गाटा हो रहा है इसमें मुझे तरक्वी नहीं मिल रही है इसमें मुझे उन्नती नहीं मिल रही है या करजा बढ़ रहा घट नहीं रहा वह बहुत करजा बढ़ रहा तब एक प्रयोक जरूर करिये ला तब बन सके परदोश के दिन एक धतूरा भागवान शंकर के शिविलिंग के उपर दीजे जब तुम्हें लगे कि मैंने दो-तिन वेपार बदल कर देख लिए चल नहीं रहे या करजा बढ़ रहा है घट नहीं रहा तब एक धतूरा भागवान शंकर के उपर रख दीजिए धतूरा रखने का एक नियम होता है धतूरे की जो डंडी होती है देखिए चोटी सी डंडी होती धतूरे में वो डंडी धतूरे की आप जहां बेठे हो उससे विपरित होना चाहिए धतूरे की डंडी आप इधर बेठे हो तो धतूरे की डंडी उधर हो अपने को लग रहा है कि विपर मैंने बदल लिया दो वार चार वार छे वार विपर बदल के देख लिया और करजा बड़ रहा है पर विपर भी नहीं चल रहा ठेक्टी डाली भो भी चेल्ज बंद हो गई तो काण डाली भो भी बंद हो है कुछ काम करा वो भी बंद हो गया जहां सम्मंद के लिए जाते हैं सम्मंद नहीं होता है बेटा बेटी बड़े हो गए उनका कहीं जम नहीं रहा बहुत प्रयास करके देख लिया पर दो नहीं रहा तो प्रदोश के दिन धतूरे को रखिए पर डंडी विप्रित दिशा की ओर हो और एक लोटा जल धीरे धीरे उसी जटूरे के ऊपर आप चड़ाना प्रानम कर दीजिए जो शिवलिंग के ऊपर रखा हो महराज हाट के इश्वर महादेव का नाम लेकर कों से महादेव जम के बोड़ा हाट के इश्वर महादेव का नाम लेकर जो जल समर्पित करा जाता है और उस जल को समर्पित करने के बाद उसी धातूरे को वापिस घर में लिया जाता है वापिस लिया उसके बाद तुम जिस कारे में हाट डलोगे और जो कारे करना चाहोगे उसमें सफलता मिनना चलू हो जाएगी और करजा भी दीरे-दीरे जूकना प्रागम हो जाएगा संबंद नहीं हो रहूंगे तो संबंद होना प्रागम कौन सा महादेव जम के बुलिए जरा हाट किश्यर महादेव का इसमने हाट किश्यर वो यह वो उस्प्रागम के लिए सोमवार के दिन भगवान शंकर को अगर जल चणाया जाता है हमारे घर में शीतलता का अनुभव होता है एक बहुत सुंदर बात है अपनी जिंदगी में इसको जरूर उतार कर रखना कि शंकर के मंदिर में जाकर आप जल चड़ा रहे हैं शंकर के मंदर में जाकर आप दूद चड़ा रहे हैं शंकर के मंदर में जाकर आप पूजा कर रहे हैं और शंकर जी आपकी नहीं सुन रहे हैं तो जरूर अपनी सेवा में कमी होगी शिव देने में कमी नहीं रखता कमी अपनी सेवा में हो कई कई लोग कहते हैं हम संकर जी के अराधना करते हैं मैं पूजन करते हैं मैं तो इत्ते साल से बिलपत्र चड़ा दी मैं तो इत्ते साल से जल चड़ा रही हूं मैं इतने समय से भगवान के सुला सुंबार कर रही हूं मैं इतने समय से संकट सुंबार के वरत कर रही हूं भगवान नहीं सुन रहा है तो उसमें भगवान की गल्ती नहीं है गल्ती तुम्हारी है गल्ती तुम्हारी है है जब अंची दस्वान को भगवान के बाठा और शंकर बाठाओंने दस्वान को बाठा तो देशम आधीय पत्य केों सीजिशा में कौनसा efज़ देउता आदिपत्य रखेगा कौन से देवतां यहां पर निवास करेंगे किसका आदिपत्य इस दिशा में होगा कि पूरग पश्चीम उत्तर दक्षिन यह चारो दिशा सामने आकर खड़ी हो गई भगवान शंकर के सामने बगवान शिव के सामने खड़ी इस चारो दिशा दीरे करते इशान वायब यह भी आकर खड़ी हो दसो दिशा शिवरी के सामने थी सारी की सारी दिशाएं सामने आकर जब खड़ी हुई केवल एक दिशा एसी थी दक्षिन जो भगवान शंकर का इस्मन कर रही थी भगवान शंकर के स्वरूप का अनमोदन कर रही थी केवल दक्षिन दिशा कई लोगों के मन में प्रिश्ण है जीवन से होगा साय और जितने लोग टीवी पर सुन रहे हैं मोबाइल पर सुन रहे हैं कथा को यूटूब फेस्बुक पर आपके भी मन में ये प्रिश्ण आया होगा कभी जिन्दगी में तो आया होगा कि संकर जी की जलाधारी उत्तर में क्यों होती है कभी तो जीवन में प्रिशन आया होगा आपके भी कि सब संकर जी के मंदिर में संकर जी की जलाधारी उत्तर की क्यों होती है किस लिए रहता माराजी केवल एक दिशा इसी है दक्षि जो दिशा भगवान संकर का गुणगान कर रही है सारी दिशाएं आपस में चर्चा कर रही थी दक्षिन दिशा शिव की अराधना कर रही थी वहीं पर उत्तर जो दिशा थी वह खड़ी होकर दक्षिन दिशा की और हसने लगे सारी दिशाएं होता है जब दस फ्रेंड दस सहेलियां सरल भाषा में समझी है इसको दस फ्रेंड दस सहेलियां एक जगहा पर इखट्पी हुई और एक सहेली अकेली बेट कर माला जपे नाम जपे या हैंड सेक मुवाईल चला है या फोन पर लगी रहे या बात करे तो जितनी जो सहेलियां होंगी न फिटोली तो करेंगी न दक्षिन दिशा को देखकर उत्तर दिशा फिटोनिया करने लगी हसने लगी भगवान शिव की अराधना में दक्षिन लगी हुई थी पूरव और पश्चिम ये दो दिशा ऐसी थी जिनको बहुत अभीमान था इनोंने तो पहली सोच लिया था कि सर्वदेव हमारे आधीन पूरव और पश्चिम क्या दिन सर्वदेव तो जब सर्वदेव मेरे आधीन है हमारे आधीन है तो हम क्यों जपें हम क्यों इसमर्ण करें पूरव और पश्चिम बेठे रहे एक सिंपल भाव में बेठे भी रहोना मध सुमध ठिटोली करो तो भी चल जा पर उत्तर ठिटोली करो और उत्तर दिशा ने जैसे ही ठिटोली करी शब्दों के बान कहना दक्षिन को चालू करे इतने में भगवान शंकर जो मद्य थे सामने जिस शिव की अराधना दक्षिन दिशा कर रही थी जिसके स्वामी है यमराज जब वो करी दक्षिन दिशा ने एक बार हाद जोड़ कर कहा उत्तरा शांत रहिए अगर मैं शिव अराधना कर रही हूं तो क्या दिक्कत है उत्तर ने फिर कोई शब्द कहा इतने में जिस शंकर की अराधना दक्षिन दिशा कर रही थी शिव को क्रोध आ गया और किसी की तफसाधना में भजन में कीर्टन में अगर आप अर्चन उत्पन करते हो तो जो जब तब कर रहा है उसको कष्ट नहीं होगा जिसका भजन कर रहा जा रहा है जिसका नाम जपा जा रहा है तश्ट उसको होगा दक्षिन ने तो केवल एक बार मना कर दिया कि मत बोल मत कर पर उत्तर नहीं मानी तब दक्षिन उसी समय पर मोन हो गई आराधना में डूब गई शंकर भगवान जैसे ही एक लिंग रूप म प्रगठ हुए भगवान का तेज फुन्जितना प्रबल था कि सामने उत्तर दिशा घातित होने लगे जल ले ले जल ले जल उत्तर की और गया तब उत्तरा की ज्वलन ताप समाप्त हुआ भगवान मता दक्षिन दिशा ने बर मांग लिया शंकरजी से भोले ना आपने मेरी आज कामना पून करी मेरी सकी को बचा दिया खृपा करिये शंकर भगवान ने कहा सुनो दक्षिन दिशा तुमारा पती यमराज तुमारे साथ मेरे ताहे तुम दक्षिन दिशा की मालकिन हो और यमराज तुमारे स्वामी है पूरा पश्शिम उत्तर ये तीम दिशा में जो संकर की अराधन करेगा संकर कभी उसकी कामना पून नहीं करेगा जो दक्षिन दिशा में बेट कर शिव का जलाधारी उत्तर की हो और दक्षिन दिशा में बेट कर यदि एक लोटा पानी भी चड़ा देगा शंकर उसकी कामना पून कर देगा अब दिक्कतियां अड़ी पड़ी एक है कि संकर जी के मंदिर में भी पंडी जी पूजन कराने बेट के तो पूरब का मूँ करो पर शिम का मूँ करो पर दक्षिन में नहीं करने दक्षिन में बेटने नहीं दे पर शिम महा पुराण करती है गर्ग सहिता लिंग पुराण इसकंद पुराण कहती है कि शंकर की अनाधना आप तीन दिशा में कहीं पर भी बेट करोगे सिर्षिकार नहीं करता पर दक्षिन की और बेट कर एक लोटा पानी भी चड़ाया है शंकर सिखार कर लेता शंकर उसको पा लेता अब दिक्कत यह है कि कई लोग कहते हम तो पूजन करते हैं भगवान नी सुनता तो दिशा देख ले पहले कोंची बेटी थी इतने दिनों से किस दिशा में मूँ रखकर पानी चड़ाया वो बता हमको पहले शंकर जी ने नहीं सुना अगर शिवजी ने नहीं सुना आपका तो क्यो नहीं सुना का रखकर क्या है वो तो जानो पैले क्ले क्या उसकर को पानी चड़ा रहे हो मंदिर में बहुत भीड़ है इधर खड़ी हो गई उदर खड़ी हो गई इधर खड़े हो गई इधर खड़े हो गई तो जो शास्त्र में दिशार कही गई है प्रयोक शास्त्र में जो वर्णन किया गया है उत्तर की ओर में भगवान का गर जल जा रहा ह और मान लो कि आपके घर में किसी बच्चे की लड़के की या लड़की का या मंगल विवा नहीं हो रहा हूँ या उस लड़के लड़की के लिए बहुत प्रयास कर लिया आपने उसकी शादी हो ही नहीं नहीं रहा हूँ यह जो बंग तोर यह दिवी भागवत में स स्च कहा गया अब्हांतों मौंगी लिए कि अप्र फुद्री नहीं हो मंगा और यह रखाने ऑड़कृशानम a का जु實त हो कि आम का जो पहते हैं कि अ क्षे अ आम के पते पर हल्दी और सिंदूर और दक्षन दिशा ने फिर आरादना प्रारम इन दोनों से स्वस्तिक का निर्मान किया जा देवी भागवद का संबाद है बहुत ध्यान देना मारवद जिन कन्याओं का विवान आओ पंचमी के दिन नवरात्रे की कोई सी भी पंचमी मज चाहे वो चार नवरात्रे में से चाहे वो पाउस का हो अश्विन का हो चेत्र का हो असार का हो इसी भी नवरात्रे में आप कर सकते हैं एक फिर मांगा पान के पत्ते पर एक ही पत्ते पर दो सस्थिक बनेंगे एक हल्दी का बनेगा एक सिंदूर का बनेगा बस अंतर इतना रखकर जिस लड़का लड़की का भिवाानों होता उसके हटलीपर रखकर उसका नाम और गोत्र बोल्कर वहां उसको ले जाकर समस्पाइं आप निवास करते हैं मातर साड़े तीन यह चार मेरे से मुड़ेको लोग पन्चमी सम्षान में फ्रवेश करने से पहले पंचमी चाये मर्श्पथा होगा। उसकी क्ता करीया के पहले प्राद है। जन्दकी में कभी संपदा नहीं होसानि है। अध्य है जिटने लोग सेंट प्रवेश्च करें जिसके घर में कमी ऊधारी्स प्रूल लुँए है' तुलसी जी के क्यारे में हाथ में लेकर जिन्दगी में तीन साल में तो करोड़ पती बनकर बेड़ जाओगे अभी लच्छमी की कमी नहीं आसा जितने लोग मुर्दे को लेकर बुच्छन दिशा की और अगर मुर्दे के चरण है पर जिसमें लोग लेकर मंदर मैं जाओगे लोग का जल्ब समर्पित कर दो उसका सम्शार लिखिया है कि हमारे परिवार में हमारे को तुम्ब में है तुम्ब में परिवार में कोई अलिकरमा साथ अमिरी के अंगें अगर लिखिया है तड़प्रा है पड़ा होगा है उसकी प्षिन दिशा की नहीं होती है पंचमी अगर जल्ब को प्राप्त हो जाता है और वो जीव तर जा जाए तुम्धा के लिए और जिसका वेपार नहीं चलता है नोकरी नहीं लगए या सर्वीस नहीं लगए आप इंपलाई कर रहे हो जगा जगा जाकर इंटर्वी भी दे रहे हो और पैसा नहीं आ तो उसके लिए प्रयास की जाता पर उसके लिए यहाँ पर जो धन के